हेलो वेलकम दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Devbhoomi education point में। फ्रेंड्स, आपको पता है आने वाले एग्जाम में फिजिक्स भी आने वाली है, ठीक है। तो उस दृष्टि से हमने कल एक मॉडल पेपर आपको अपलोड कराया था सौ नंबर का। आपने शायद देखा हो या नहीं देखा हो, अगर नहीं देखा है तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक के माध्यम से उस वीडियो को देख सकते हैं। बाकी प्लेलिस्ट में आप मॉडल पेपर की प्लेलिस्ट खोलेंगे हमारे चैनल पर तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, वो होगी एक बात। दूसरी बात यह है दोस्तों, अभी जो मैं यहाँ पर आपको क्वेश्चन कराने वाला हूँ ये भौतिक विज्ञान यानी कि फिजिक्स के क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है। तो फिजिक्स के क्वेश्चन आपको मैं यहाँ पर हमारे पास हमने जो बनाया है वो हंड्रेड क्वेश्चन का सेट बनाया है, लेकिन मैं आपसे जो अभी डिस्कस करने वाला हूँ केवल 50 क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, क्योंकि 50 क्वेश्चन के अंदर जो है बहुत लंबा वीडियो हो रहा है। अगर मैं 100 क्वेश्चन पूरा करूंगा तो कम से कम एक घंटे का वीडियो बनेगा, इसलिए मैं नहीं चाहता कि इतना लंबा वीडियो, इसको हम दो पार्ट में डिस्कस करेंगे, 50 क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट में और 50 क्वेश्चन उसके सेकंड पार्ट में, क्योंकि फिजिक्स का जो पार्ट है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, परीक्षाएँ नज़दीक हैं और समय कम होने की वजह से हम फटाफट एमसीक्यूज़ पर ध्यान देंगे और जल्द से जल्द ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए बढ़ते हैं आगे। तब तक उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक बटन दबा ही दिया होगा, तो आप फटाफट से वीडियो को लाइक करो और हम उसके बाद वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसमें देखिए पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा जड़त्व की माप है, ठीक है। तो जड़त्व की माप है कौन सी मात्रा, यहाँ पर को दिया गया है साफ साफ। जड़त्व आप जानते हैं न्यूटन का पहला लॉ है, पहला नियम है जड़त्व का नियम। इसके अकॉर्डिंग कोई वस्तु अगर गति में है तो गति में ही रहना चाहती है, अगर कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है तो स्थिर ही रहना चाहती है, ठीक है। तो अपनी कुल मिला के यह है कि अपनी स्थिति में परिवर्तन या स्थिति और अवस्था में परिवर्तन का विरोध करती है, यही नियम है। ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे। तो यहाँ पर को ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा जड़त्व की माप है या जड़त्व का माप है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा द्रव्यमान, ठीक है। ऑप्शन सी में आप देख पा रहे होंगे द्रव्यमान इसका राइट आंसर है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दोस्तों, खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में माप सकते हैं। देखिए ऊर्जा की बात नहीं हो रही है यहाँ पर, हो रही है खाद्य ऊर्जा, ठीक है। जब आप फूड फीडिंग करते हैं तो उसके बाद आपको एनर्जी मिलती है, तो उसको हम कैसे मापते हैं, किस में मापा जाता है, तो वो कैलोरी में मापा जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पर को राइट हो जाएगा। तो खाद्य ऊर्जा को हम किस इकाई में मापते हैं, वो कैलोरी में मापते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन है, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात को अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है। तो पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से, ठीक है, के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है, तो ये द्रव्यमान प्राप्त किया जाता है। किससे, संवेग और वेग के अनुपात से, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके लिख सकते हैं, अगर नहीं पता तो भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, कि हमें नहीं पता, हम उसके बाद आपको इसका आंसर बताएंगे। कोई भी क्वेश्चन है थोड़ा डिटेल में उसको लिखने की कोशिश करें, अगर नहीं पता तो उसके बारे में सर्च करें, रिसर्च करें और दूसरों से पूछें, हमसे पूछें कमेंट सेक्शन में या फिर टेलीग्राम ग्रुप पर। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, चलती हुई बस जब अचानक ब्रेक लगाती है तो उसमें बैठे हुए यात्री आगे की दिशा में गिरते हैं, इसको किसके द्वारा समझाया जा सकता है। दोस्तों मैंने अभी थोड़ी देर फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे डिस्कस किया था कि कोई भी वस्तु जड़त्व के नियम के बारे में, जिसको न्यूटन का फर्स्ट लॉ भी कहते हैं, तो इसमें दोस्तों क्या होता है, मैंने बताया था आपको, ठीक है, जब बस में कोई व्यक्ति बैठा रहता है, अचानक ब्रेक लगता है तो जो बस के अंदर का व्यक्ति है वो तो इस, वो तो गतिमान अवस्था में है ना, तो ब्रेक लगेगा तो अचानक जो हमारा नीचे का हिस्सा जो गाड़ी से टच है, सीट से लगा हुआ है, वो तो रुक जाएगा, लेकिन जो हमारा ऊपर का हिस्सा है, सर वाला हिस्सा, तो वो क्या होता है, फिर भी गतिमान स्थिति में ही रहता है, वो निरंतर गति करता रहता है, इसीलिए नीचे का हिस्सा रुकता है और आगे के ऊपर का हिस्सा आगे की तरफ गिर जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि कोई वस्तु गतिमान अवस्था में है तो गति में ही रहना चाहती है, ठीक है, जब तक उस पर कोई बाहरी फोर्स नहीं लगा दिया जाए, है ना। तो ये न्यूटन का पहला नियम था। तो ऑप्शन यहाँ पर को कौन सा सही है, ऑप्शन ए ना सॉरी बी यहाँ पर सही है, न्यूटन का पहला नियम। चलिए आगे बढ़ते हैं। समुद्र में प्लवन करते आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है, ठीक है। प्लवन मतलब तैरना होता है ना, तो तैर जब समुद्र में कोई आइसबर्ग तैरता है तो उसका कितना प्रतिशत भाग या कौन कितना भाग समुद्र की सतह से समुद्र की सतह से ऊपर रहता है, ये पूछ रहा है क्वेश्चन में, ठीक है। तो दोस्तों इसका एक बट्टे दस भाग यानी कि दस में से एक भाग जो है ऊपर रहता है, ठीक है। चलिए ऑप्शन बी यहाँ पर कोई सही है। अगला क्वेश्चन है, हम दलदली सड़कों पर क्यों फिसलते हैं? अगर कोई सड़क है, दलदली सड़क है तो उस पर क्यों फिसलते हैं दोस्तों? क्योंकि देखिए हम फिसलने का एक ही कारण होता है, अगर फ्रिक्शन कम हो जाता है ना, फ्रिक्शन जो होता है दो सरफेस के बीच में काम करता है, ठीक है, एक नीचे वाली सरफेस एक ऊपर वाली सरफेस, दो सरफेस के बीच में, दो सतहों के बीच में एक बल काम करता है जिसको घर्षण या फ्रिक्शन बोलते हैं। अगर वो कम हो जाएगा तो उससे क्या होता है, तो लोग फिसल जाएंगे, अगर वो ज़्यादा होगा तो उससे वो हमको स्टेबल रखेगा वहाँ पर को। तो इसीलिए जो दलदली सड़कें होती हैं, दलदली जो जगहें होती हैं, वहाँ पर को फ्रिक्शन कम हो जाता है, घर्षण कम हो जाता है, जिसकी वजह से हम फिसल जाते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन सी में घर्षण की कमी दिया है तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रकाश वोल्टी सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने के निम्न में से किसका उत्पादन होता है, ठीक है। तो प्रकाश वोल्टी सेल, सबसे पहले क्वेश्चन को ध्यान से समझ लेंगे, ठीक है। प्रकाश वोल्टी सेल के प्रयोग से और प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने के निम्न में से किसका उत्पादन आ, करने के लिए निम्न में से किसका, थोड़ा सा मिसप्रिंट इसमें हुआ है, तो किसका उत्पादन होता है, तो ये प्रकाशीय ऊर्जा का उत्पादन होगा, ठीक है ना। तो प्रकाशीय ऊर्जा का उत्पादन होगा सौर ऊर्जा से, भाई जाहिर सी बात है, ठीक है। उसको आप प्रकाशीय वोल्टी सेल में स्टोर करते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद आगे अगला क्वेश्चन है, स्वचालित वाहनों में द्रव चालित ब्रेकों का इस्तेमाल वस्तुतः किस नियम का सीधा अनुप्रयोग है? जो ऑटोमोबाइल्स होते हैं तो उसमें क्या होता है, द्रव चालित ब्रेकों का इस्तेमाल वस्तुतः जो हाइड्रोलिक पावर ब्रेक होते हैं ना, तो उनका इस्तेमाल वस्तुतः किस नियम के आधार पर होता है, ये किस नियम के आधार पर इसका जो है इस्तेमाल होता है, इसका प्रयोग होता है, तो ये पास्कल के नियम के अकॉर्डिंग होता है। अब पास्कल का नियम क्या था, पास्कल का नियम जो है आप जो, जो कमेंट करके बताएंगे हमें, ठीक है। तो इसको अगर नहीं पता तो इसको सर्च करो, देखो बुक्स खोलो, इंटरनेट का सहारा लो। अगर फिर भी आपको नहीं मिलता है तो फिर हमसे पूछो, हम ज़रूर कमेंट करके आपको रिप्लाई, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूँ, तो कमेंट करके मैं आपको ज़रूर रिप्लाई बता दूंगा इसका। अगला क्वेश्चन है, जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है तो उसमें से क्रीम किस कारण से अलग हो जाती है? दोस्तों ये तो आपको पता ही होगा, बहुत बार ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में देखा गया है। जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है तो दूध उसमें से क्रीम निकल जाती है ना, तो क्रीम वो किसके कारण निकलती है? दोस्तों इसमें अपकेंद्री बल कार्य करता है, ठीक है। तो अपकेंद्री बल कार्य करता है। और इसी तरीके का एक दूसरा क्वेश्चन भी पूछा जाता है अक्सर एग्जाम में, वॉशिंग मशीन जो कार्य करती है वो किस प्रणाली में काम करती है, या वॉशिंग मशीन में जो कपड़े धुलते हैं, ठीक है ना, तो उसमें कौन सा बल कार्य करता है, अपकेंद्री या अभिकेंद्री, ठीक है। ये दोनों में से एक चीज़ है, आप इसका आंसर करेंगे और नीचे जब कमेंट करेंगे तो उसमें लिखना वॉशिंग मशीन में ये बल कार्य करता है, तो उसके बाद आंसर लिखना अपना, ठीक है। चलिए अगला अगला क्वेश्चन है, जेट इंजन किसके संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है? तो जेट इंजन किसके संरक्षण के, जेट इंजन की बात हो रही है, तो जेट इंजन किसके संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है? तो ये रेखिक संवेग, रैखिक संवेग के सिद्धांत पर काम करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक है? तो इसका सही जवाब है एक बट्टा छः। उसके बाद है, किसी तुल्यकारी उपग्रह की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई लगभग कितनी होती है? तो पृथ्वी की सतह से, उपग्रह की पृथ्वी की सतह से लगभग कितनी ऊंचाई होती है किसी तुल्यकारी उपग्रह की? तो ये होती है छत्तीस सौ किलोमीटर, तीन हज़ार छः, सॉरी, छत्तीस हज़ार किलोमीटर, ठीक है, थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर होती है लगभग ऊंचाई। अगला है, वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से होता है? दोस्तों वर्षा की बूंद का जो आकार का गोलाकार हो जाती है वो किसकी वजह से होती है? पृष्ठ तनाव के कारण हो जाती है, ठीक है। पृष्ठ तनाव, सरफेस टेंशन जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, तो पृष्ठ तनाव के कारण होती है वर्षा की बूंद का आकार जो गोलाकार हो जाता है। महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज किस देश से संबंधित थे? तो महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज जो है ग्रीस से संबंधित थे, ठीक है, ग्रीस। आर्किमिडीज के बारे में आपको पता होगा, इन्होंने एक लॉ दिया था, आपको पता होगा आर्किमिडीज का सिद्धांत जो दिया था, ठीक है। तो क्या था वो आर्किमिडीज का सिद्धांत? इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में आर्किमिडीज के सिद्धांत से क्वेश्चन बन जाते हैं, निकल आते हैं, तीन चार क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। तो आर्किमिडीज का सिद्धांत क्या था ये भी आप लिख सकते हैं। पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा? तो दोस्तों पानी के गिलास में बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है और वो कुल मिला के ये पूछना चाह रहा है कि जो गिलास में पानी का लेवल दिखाई दे रहा है तो क्या उतना ही रहेगा या उससे कम हो जाएगा या फिर गिलास से पानी बाहर निकल जाएगा? तो उतना ही रहेगा, ठीक है, ये बढ़ेगा नहीं। क्योंकि क्यों नहीं बढ़ेगा? क्योंकि जो बर्फ़ का टुकड़ा है वो ऑलरेडी पानी के गिलास के अंदर ही है, ठीक है। जितना उसने स्पेस लेना था वो वहाँ पर पहले से लिया हुआ है। अगर उस टुकड़े को पिघला दिया जाए तो भी पानी का स्तर पर कोई, उसके लेवल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो क्या कहेंगे, इसका आंसर होगा सेम रहेगा, उतना ही रहेगा। ऑप्शन सी सही है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो गुरुत्वाकर्षण की यहाँ पर बात हो रही है, जो ग्रेविटी के लॉ दिए थे तो किसने दिए थे आपको पता ही है। बहुत बड़ा एग्जाम्पल इसका है, जब न्यूटन एक सेब के पेड़ के नीचे बैठे थे, सेब गिरा वाला, ये बहुत ही पॉपुलर एक स्टोरी है। इसमें जो जो उन्होंने प्रयोग किया था, इस इस इसके बाद ही उनके दिमाग में ये बात आई थी कि ये नीचे ही क्यों गिरा, ये ऊपर को क्यों नहीं गया। उस तरीके से उन्होंने न्यूटन ने लॉ अपने नियम दिए थे। तो हम कह सकते हैं कि गुरुत्वाकर्षण का नियम का जो जो सिद्धांत दिए थे, नियम दिए थे, वो किसने दिए थे? न्यूटन ने दिए थे। ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक किलोग्राम द्रव्यमान के पिंड पर कार्यशील पृथ्वी के गुरुत्व बल का सही मान है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों 9.8 न्यूटन। ठीक है, 9.8 न्यूटन। थोड़ा सा इसको सॉल्व करना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका जवाब है 9.8 न्यूटन। एक हॉर्स पावर यानी कि एचपी भी आप इसको शॉर्ट में लिखते हैं, जब एक हॉर्स पावर कितने वाट के बराबर होता है। बहुत बार ये आपको ये नॉर्मल एग्जाम में भी देखने को मिलता है, चाहे रेलवे का हो, एसएससी का हो, या फिर आपके किसी भी स्टेट के एग्जाम हो, उसमें आपको देखने को मिल जाता है। बाकी अगर साइंस की कोई भी परीक्षा हो उसमें तो ये क्वेश्चन देखने को मिलते ही हैं। ठीक है, तो एक हॉर्स पावर कितने वाट के बराबर होता है? ये 746 वाट, seven forty six, seven hundred and forty six watt के बराबर होता है एक हॉर्स पावर। ठीक है, कितना? 746 वाट के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने न्यूटन से पहले ही बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर आकर्षित होती हैं या गुरुत्वाकर्षित होती हैं? देखिए, न्यूटन ने भले ही नियम दिए थे, गुरुत्वाकर्षण के नियम दिए थे, उसके बारे में पूरे डिटेल में उन्होंने चर्चा की थी। ठीक है, तो, तो उन अपने नियमों को सार्वभौम किया था। तो लेकिन उनसे पहले ही कोई एक ऐसे साइंटिस्ट थे जिसने ये बता दिया था कि प्रत्येक वस्तु जो होती है वो पृथ्वी की तरफ को आकर्षित होती है, उस पर कोई बल कार्य करता है। ठीक है, तो वो थे ब्रह्मगुप्त। ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर वो सही है, उनका नाम है ब्रह्मगुप्त। ठीक है, तो दोस्तों यही हो जाए, किसी का काम छिप जाता है, किसी का छप जाता है कहते हैं, तो इनका काम ज़्यादा पब्लिश नहीं हो पाया। ठीक है, तो उसकी ये सही व्याख्या और सेटिस्फाइड व्याख्या नहीं कर पाए होंगे, तो इसीलिए न्यूटन ने उसका बहुत अच्छी तरीके से उसको बता दिया था, तो वो पब्लिश हो गया। उसके बाद अगला है बीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा ऊष्मा का यूनिट है? ठीक है, तो ऊष्मा की इकाई क्या है? यूनिट मतलब इकाई। ठीक है, तो ऊष्मा की इकाई क्या है? जूल। ठीक है, चलिए मात्रक जिसको कह सकते हैं आप। अगला है, कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान में एक ही होंगे? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा सकते हैं इस पर। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, कितना तापमान होने पर पाठ्यांक जो है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में एक समान होता है, ठीक है, तो ये माइनस फोर्टी डिग्री पर होता है दोस्तों, ठीक है। एक मनुष्य का तापक्रम साठ डिग्री सेंटीग्रेड है तो उसका तापक्रम फ़ारेनहाइट में क्या होगा? तो अगर एक मनुष्य का तापक्रम फोर्टी सिक्सटी डिग्री सेंटीग्रेड है तो फ़ारेनहाइट में कितना होगा? तो ये इसका सही जवाब है 140 फ़ारेनहाइट होगा। दोस्तों मनुष्य के जो शरीर का तापमान होता है, एक स्वस्थ मनुष्य के जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगर उसको हम फ़ारेनहाइट में देखते हैं तो फ़ारेनहाइट में 98 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। अगला है, किसी झील की सतह का पानी बस जमने ही वाला है, झील के अधस्थल में जल का क्या तापमान होगा? ठीक है, अब कोई झील का पानी है तो वो जमने ही वाला है, ठीक है, यानी कि बर्फ़ बनने वाला है, तो उसकी झील का अधस्थल में जल का तापमान चार डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक है? अब ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक गुड कंडक्टर जो होता है वो क्या होता है आपको पता ही है दोस्तों, पारा, ठीक है। इसमें से जल भी नहीं होगा, लकड़ी भी नहीं होगा और चमड़ा भी नहीं होगा, पारा इसमें से सबसे सही जवाब है जिसमें ऊष्मा जो है आसानी से प्रवाहित हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, और पारा आपको पता भी है, मेटल होता है, धातु होता है, तो इसको धातु में गिना जाता है, जो एकमात्र द्रव अवस्था में रहते हैं जो धातु। अगला है, आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? तो आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण कहलाता है संवहन, यानी कि कंडक्शन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा अधिक ज्वालक पैदा होती है? ठीक है, ज्वालक पैदा होती है, क्वेश्चन को समझने की कोशिश करना है क्योंकि कंफ्यूजन कर देगा, अगर क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा तो आंसर देना थोड़ा टफ हो जाता है, ठीक है। तो अधिक ज्वालक पैदा किससे होती है? ज्वालक का मतलब यहाँ पर दोस्तों आप जलन से ले सकते हैं। अगर जल जाता है आपका हाथ, पैर या कोई भी शरीर का अंग, अगर नीचे जितने भी ऑप्शन दिए हैं इनमें से किसी के द्वारा जल जाता है तो किससे ज़्यादा जलेगा या फिर किससे ज़्यादा जलन महसूस होगी? तो दोस्तों यहाँ पर भाप जो है, अगर भाप से आपका हाथ या पैर जल जाता है तो सबसे ज़्यादा ज्वालक पैदा होगी, सबसे ज़्यादा जलन होगी, ज़्यादा घातक होता है वो, ज़्यादा देर तक रहता है, ज़्यादा नुकसान पहुँचाता है, ठीक है। तो इसका जवाब जो है बी है, ऑप्शन बी यहाँ पर कोई सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है, किसी द्रव का उसके क्वथनांक से पूर्व उसके भाप में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो वाष्पीकरण होता है भाई, ठीक है। तो कोई भी द्रव अपने बॉइलिंग पॉइंट में पहुंचने से पहले ही क्या हो जाता है, स्टीम बन के उड़ जाता है, स्टीम बन जाता है, उसको वो बदल जाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, वाष्पीकरण कहते हैं, ठीक है, वेपोराइजेशन कहते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 28 है, ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम किस अवधारणा की पुष्टि करता है? तो ऊष्मा गतिकी, ठीक है, ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम किस नियम प्रथम नियम किस अवधारणा की पुष्टि करता है? ये ऊर्जा संरक्षण का की नियम की पुष्टि करता है। ऊर्जा संरक्षण का क्या नियम है ये आपको पता होगा, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हैं कमेंट करके, अपनी बुद्धिमत्ता प्रदर्शित कर सकते हैं वहाँ पर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी ऊष्माधारिता अधिक है? ठीक है, तो किसकी ऊष्माधारिता अधिक होती है भाई? जल की, ठीक है, जल की ऊष्माधारिता अधिक होती है, ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, बिना किसी ताप परिवर्तन के किसी पदार्थ को द्रव में गैस परिवर्तित करने के लिए अपेक्षित ऊष्मा को किसकी गुप्त ऊष्मा कहा जाता है? ऑप्शन ए सही है यहाँ पर, वाष्पन, ठीक है। बिना किसी ताप परिवर्तन के किसी पदार्थ को द्रव में गैस परिवर्तित, द्रव से गैस में परिवर्तित, क्वेश्चन में थोड़ा टाइप करने में गलत हुआ है, तो इसमें क्या होता है, द्रव से जब उसको गैस में परिवर्तित किया जाता है तो अपेक्षित ऊष्मा को किसकी गुप्त ऊष्मा कहते हैं? तो ये वाष्पन की गुप्त ऊष्मा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 31 देखेंगे, मिट्टी के घड़े में निम्न में से किस क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? ठीक है, तो मिट्टी का जो घड़ा होता है उसमें किस क्रिया की वजह से ठंडा रहता है? गर्मियों के दिनों में हम मिट्टी के घड़े का इस्तेमाल करते हैं पानी ठंडा रखने के लिए, आमतौर पर गाँव में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल इसका हुआ करता था। और दोस्तों ये वाष्पीकरण की वजह से होता है, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये है कि जो घड़ा होता है उसमें जो मिट्टी का बना होता है उसमें बहुत ही छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं जो आंखों से दिखाई नहीं देते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है कि मिट्टी के घड़े में जो पानी ठंडा रहता है वो वाष्पीकरण की वजह से रहता है। ऑप्शन बी यहाँ पर सीधे सीधे सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 32 है, शिकार परभक्षियों या बाधाओं का पता लगाने के लिए चमगादड़ और या फिर डॉल्फिन किस परिघटना का प्रयोग करते हैं? ठीक है, जो चमगादड़ होते हैं और डॉल्फिन होते हैं वो अपने शिकार का या परभक्षियों का या उन पर आने वाली जो बाधाएं होती हैं उनका पता लगाने के लिए वो किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, कैसे पता लगाते हैं, कुल मिला के कहने का मतलब है। तो दोस्तों वो प्रतिध्वनि उत्पन्न, मतलब ध्वनि उत्पन्न करते हैं, उसके बदले जो प्रतिध्वनि उनको सुनाई देती है तो उससे अपना पता कर लेते हैं, ठीक है। तो प्रतिध्वनि का निर्धारण से जो है पता करते हैं, ठीक है। परावर्तन का जो नियम होता है ना वो यहाँ पर फिट बैठता है, उसके आधार पर वो पता लगाते हैं कि उनका शिकार, उनके परभक्षी या जो भी वस्तु उनके पास या आसपास कितनी दूरी पर स्थित है, ठीक है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, लगभग 20 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम पर किस माध्यम में ध्वनि की गति अधिकतम रहेगी? तो 20 डिग्री तापक्रम है तो उस पर किस माध्यम में ध्वनि की गति सबसे ज़्यादा रहेगी? तो इसका सही जवाब है लोहा, ठीक है। तो लोहे पर सबसे ज़्यादा गति रहेगी ध्वनि की, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वायु में ध्वनि तरंगों द्वारा उत्पादित नहीं होता है? ठीक है, तो निम्नलिखित में से कौन सा एक वायु में ध्वनि तरंगों के द्वारा उत्पादित नहीं होता? तो ये ध्रुवण इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 35 है, ध्वनि तरंगे किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करते हैं? तो ध्वनि तरंगे जो है प्रतिध्वनि जब उत्पन्न हो रही है तो जाहिर सी बात है ये परावर्तन के द्वारा उत्पन्न हो रही होंगे, ठीक है। यानी कि परावर्तन कोई चीज का टकराकर वापस लौटना यही कहलाता है, ठीक है।
पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ऐसा किस घटना के कारण होता है? तो ये डॉपलर प्रभाव के कारण ऐसा होता है दोस्तों, ठीक है, डॉपलर प्रभाव के कारण। अगला, लगभग 20 सेंटीग्रेड के डिग्री सेंटीग्रेड के तापक्रम पर किस माध्यम में ध्वनि की गति अधिकतम होगी? क्वेश्चन थोड़ा रिपीट है, कोई दिक्कत नहीं है, ये लोहे में होगी, ठीक है। प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की थी? तो प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज की थी मैक्सवेल ने, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा दोस्तों, मैक्सवेल ने की थी। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है यहाँ पर, सूर्य की रोशनी सूर्य की रोशनी को पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग कितना समय लगता है? तो सूर्य की रोशनी को पृथ्वी तक पहुंचने में आठ मिनट सोलह सेकंड का समय लगता है, नॉर्मल दिया रहता है यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर सोलह पॉइंट सिक्स सेकंड लिखा है, लेकिन क्वेश्चन जो आता है वो एट पॉइंट आठ मिनट सोलह सेकंड का आता है, इतने में सही हो जाएगा, लेकिन आप इसको देख सकते हैं, याद कर सकते हैं। पानी में डुबोई एक छड़ी किसी किस समृद्धि के कारण मुड़ी हुई प्रतीत होती है? आपने देखा होगा पानी में अगर पेंसिल डाल देते हैं या कोई छड़ी डाल देते हैं तो ऊपर से देखने पर वो नीचे मुड़ी हुई पानी के अंदर टेढ़ी दिखाई देती है, तो किसकी वजह से दिखाई देती है? प्रकाश के अपवर्तन के कारण, ठीक है। अपवर्तन का नियम आपको पता होगा, जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से या विरल माध्यम में जाती है या विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो अपने रास्ते से भटकी हुई नजर आती है ना, तो अपना मार्ग बदल देती है, कुछ ऐसा नियम है, तो उस नियम के अकॉर्डिंग आपको ये चीज़ दिखाई देती है घटना, ठीक है। डिस्कस बाद में करेंगे, अभी फिलहाल क्वेश्चन फटाफट लगा लेते हैं। अगला क्वेश्चन, एक तालाब के तल में पड़ा हुआ एक पत्थर उच्च बिंदु पर रखा हुआ प्रतीत होता है, ठीक है। तालाब में उसकी गहराई का अंदाजा नहीं लगता है ना, तालाब में कोई पत्थर है ऐसा लगता है वो किसी उससे ऊंची जगह पर है, उतनी गहराई का अंदाजा नहीं लगता है, ऐसा लगता है ऊपर है। तो जहां ये वास्तव में है किस संवृत्ति के कारण है, ठीक है, तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण हमने कहा ना, जब कोई प्रकाश किरण सघन से विरल में या विरल से सघन में जाती है तो अपने रास्ते से भटकी हुई नजर आती है, अपना मार्ग बदल देती है, तो ये प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है ऐसा, जो हमको वो अपनी सही जगह पर नहीं दिखाई देती है। अगला क्वेश्चन है, सूर्योदय और सूर्यास्त के समय आसमान में लाल रंग किसके कारण दिखाई देता है? क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आता है ये, तो ये प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है, ठीक है, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। सूर्यास्त और सूर्य उदय के समय जो आसमान में लाल रंग दिखाई देता है प्रकाश का, ठीक है, तो लाल रंग किसके प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। अगला है, पिछली साइड के ट्रैफिक को देखने के लिए ऑटोमोबाइल के किस प्रकार के दर्पण का, यानी कि जो वाहन होते हैं, कल भी मैंने मॉडल पेपर में एक क्वेश्चन ऐसा ही कुछ क्वेश्चन रखा था जिसमें ड्राइवर पीछे आने वाली गाड़ियों को देखता है, वो कौन सा दर्पण होता है, उत्तल दर्पण होता है, ठीक है। उत्तल दर्पण में क्या होता है, जो बड़ी चीज़ें हैं उनको छोटा करके दिखा देता है उत्तल दर्पण, ठीक है। चलिए उसके बाद है, कार चलाते समय अपने पीछे के यातायात को देखने के लिए आप किस दर्पण का प्रयोग करेंगे? वही है भैया उत्तल, उत्तल दर्पण, ये उत्तर लिखा है इसमें उत्तल होना चाहिए, उत्तल दर्पण का प्रयोग करता है आदमी। ये क्वेश्चन वही है, लेकिन इसको थोड़ा घुमा के पूछा गया है, चेंज करके पूछा गया है। इसी तरीके से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। आपको क्वेश्चन का प्रकार समझना होगा, किस किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं या फिर पूछे जा रहे हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है, यदि एक व्यक्ति दो समतल दर्पण जो 60 डिग्री कोण पर आनत हैं उनके बीच खड़ा हो तब उसे किस कितने प्रतिबिंब दिखेंगे? मतलब इसको सिंपल करके थोड़ा बताते हैं। कोई व्यक्ति है जो 60 डिग्री कोण पर दो दर्पण रखे गए हैं, उनके बीच में अगर खड़ा हो जाता है तो उसको कितने प्रतिबिंब दिखाई देंगे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों पांच प्रतिबिंब दिखाई देंगे, ठीक है। चलिए अगला है, हम पृथ्वी के पृष्ठ पर सूर्य का प्रकाश प्राप्त करते हैं, ये प्रकाश किस प्रकार के किरणपुंज हैं? तो ये क्या है, समांतर किरणपुंज है, ठीक है। तो पृष्ठ पर खड़े हैं तो सूर्य का प्रकाश प्राप्त करते हैं, कि किस प्रकार का किरणपुंज है, ये समांतर किरणपुंज है। अगला है, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा रंग सम्मिश्रण दिन और रात के समय सर्वाधिक सुविधाजनक होता है? तो सर्वाधिक सुविधाजनक होता है लाल और हरा, ठीक है। कौन सा रंग सम्मिश्रण दिन और रात के समय सर्वाधिक सुविधाजनक होता है? लाल और हरा। उसके बाद अगला है, कैमरे में किस प्रकार का लेंस उपयोग में लाया जाता है? तो उत्तल लेंस जो है कैमरे में प्रयोग में लाया जाता है, ठीक है, उत्तल लेंस। अगला है, नेत्रदान में दाता उत्तल लेंस कैसा होता है, ये पता होगा आपको, ठीक है ना। उत्तल लेंस इस तरह की आकृति होती है जो बीच में मोटी होती है, किनारों में पतला होता है, ठीक है, वो उत्तल लेंस होता है। ये क्या करता है, किरणों को एक जगह पर केंद्रित कर देता है और अवतल लेंस फैला देता है ऐसे, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से को प्रतिरूपित किया जाता है? तो ये कॉर्निया को किया जाता है। दोस्तों ये प्रश्न भी आपने बहुत बार देखा होगा। नेत्रदान में आंख का जो हिस्सा होता है, जब कोई नेत्रदान करता है तो उसका कौन सा हिस्सा लिया जाता है? तो कॉर्निया लिया जाता है। ऑप्शन ए में है कॉर्निया, तो ये कॉर्निया को लिया जाता है। तो दोस्तों ये पार्ट वन था, इसमें हमने 50 क्वेश्चन डिस्कस किए। इसका पार्ट टू में हम 51 से लेके 100 तक के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, और पहली बार हमारे चैनल पर हो, आज तक आपने हमारा चैनल अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लो। आपको बहुत सारा स्टडी मटेरियल यहाँ पर मिलने वाला है, एग्जाम्स आने वाले हैं, तैयारी पूरी करेंगे। और इस वीडियो में इतना ही है, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं हैं दोस्तों आपको। धन्यवाद।